हेलो डियर एस्पिरेंट, तो कैसे आप सभी? उम्मीद कर रहा हूं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अच्छे तरीके से आपको होना भी चाहिए, क्योंकि आप अगर स्वस्थ रहेंगे तो बहुत अच्छे तरीके से तैयारी करेंगे। आज के इस सेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दे पर हम लोग बात करने वाले हैं। आप सभी को पता है कि, आ, उड़ीसा पब्लिक सर्विस कमीशन ने 47 पोस्ट DI की निकाली हुई है, ठीक है। तो उड़ीसा ड्रग इंस्पेक्टर एग्जामिनेशन के बारे में थोड़ा सा हम लोग डिटेल में जानते हैं और ऑफिशियली जानते हैं। एक चीज़ मैं आपको पहले क्लियर कर दूं, ये आजकल जब अनएम्प्लॉयमेंट का रेट बढ़ रहा है, बहुत सारे लोग फ्रॉड आ रहे हैं, फर्जी आप क्या कर रहे हैं, एडवर्टाइजमेंट रिलीज कर दे रहे हैं। इन सब चीज़ों से बचिए। अभी एसआईसी फार्मासिस्ट की वैकेंसी अक्टूबर लास्ट में एक्सपेक्टेड है और अभी से उसके फर्जी एडवर्टाइजमेंट और बिल्कुल एकदम एग्जैक्ट तरीके से किया गया है। बच्चे भरोसा कर दें, मत करिए, लाखों करोड़ों का चीटिंग फ्रॉड करके चले जाएंगे। थोड़ा बचिए इन सब चीज़ों से। उसका उपाय है कि आपको ऑथेंटिक ईएसआईसी की साइट पे जाना, तभी जाके एप्लीकेशन आपको पता लगेगा। तो आज जो कुछ भी मैं बता रहा हूं, उड़ीसा की, उड़ीसा पब्लिक सर्विस कमीशन की साइट से मैंने एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड किया है, उस पर कर रहा हूं मैं बात। किस मुद्दे पर मैं आपसे बात करने वाला हूं? मैं बात करने वाला हूं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पे, क्या क्वालिफिकेशन, क्योंकि बच्चे सर मैं फार्म डी हूं, सर मैं ये हूं, सर मैं वो हूं, तो क्या एलिजिबल हूं? बहुत lot of questions I have just, uh, uh, received. Experience चाहिए कि नहीं सर? चाहिए तो कितना चाहिए? एग्जाम शेड्यूल और पैटर्न क्या है सर इसका? आप सब इसे रिक्वेस्ट करूंगा, इससे पहले जो मैंने वीडियो बनाई हुई है, दो तीन वीडियो मैंने बना चुकी है, ठीक है। एग्जाम के बारे में थोड़ा बहुत मैंने आइडिया दिया हुआ था, अपने कोर्स जो हमने लॉन्च किया है उड़ान बैच, उसके बारे में भी मैंने बात किया हुआ था, स्ट्रैटेजीज और टिप्स पे बात किया हुआ, वो वीडियो जरूर देखिएगा, भूलिएगा मत, आपसे रिक्वेस्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। चलिए उससे पहले मैं एक चीज़ थोड़ा सा आपसे डिस्कस कर लूँ, क्योंकि सेम इस चीज़ की प्रिपरेशन के लिए हमने उड़ान बैच लॉन्च किया है ODISADI के लिए स्पेसिफिकली। कितने प्राइस पर? Two one double nine, two one double nine, बाईस सौ रुपये में। मार्केट जो प्राइसेज है उसके one by fourth, one by third में आपको मिल रहा है कोर्स, और उससे टेन टाइम्स बेटर कंटेंट है, ten times better. I am saying this statement with a very responsible manner. Ten times better content है वन बाई फोर्थ प्राइस में आपको। तो फटाफट PHARMAPATHFINDERS एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, इंस्टॉल करना है और कोर्स में सब्सक्राइब कर लेना है, ठीक है। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उस कोर्स के फीचर्स हैं, वीडियो लेक्चर्स आपको मिलेंगे लाइव क्लासेस के साथ, स्मार्टली डिजाइंड ई नोट्स है, किताबें पढ़ने का, बुकलेट पढ़ने का टाइम नहीं है, पॉइंटर नोट्स पढ़ने का टाइम है ये। प्रैक्टिस एमसीक्यूज है, डिजिटल लाइब्रेरी है, ऑनलाइन टेस्ट सीरीज, बहुत ही ज़बरदस्त ऑनलाइन टेस्ट सीरीज। क्लासेस का कोई टाइमिंग नहीं है, आप टेंशन मत लीजिए। सेवन टू नाइन जो लाइव क्लासेज होती है वो आप बाद में देख भी सकते हैं, तो वर्किंग प्रोफेशनल के लिए कोई टाइमिंग का इशू नहीं है, ठीक है। डेस्कटॉप पे है, अनलिमिटेड व्यूज़ के साथ, ऑफलाइन डाउनलोड है, ये सब कुछ एंड्रॉयड पे है, आईओएस पे है, लैपटॉप पे, जिस भी डिवाइस पे आप चाहेंगे सब पे एक्सेस आपको मिल जाएगा। ये कुछ खास फीचर्स है, आप चेक कर लीजिएगा। एप्लीकेशन है PHARMAPATHFINDERS, डाउनलोड करना मत भूलिएगा, इस कोर्स को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा बिना वेस्ट किए हुए टाइम, ठीक है। फटाफट, and I am hundred percent confidence this course is going to assure your selection.
चलिए, तो PHARMAPATHFINDERS एप्लीकेशन पर DI के लिए उड़ान बैच आपको ज्वाइन करना है, ठीक है। कोई भी दिक्कत है आप nine five one double nine eight zero two one four पर हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। अपना पर्सनल नंबर मैं शेयर कर रहा हूं आपसे। कभी भी एनी टाइम कोई गाइडेंस की जरूरत है, कोई खरीदना हो, कुछ पूछना हो, जानना हो, कर सकते हैं। वैसे सब कुछ दिया हुआ है। चूंकि ये लाइव कोर्स है तो जो वीडियोस दिख रहे हैं, जो नोट्स दिख रहे हैं, जो टेस्ट सीरीज दिख रही है, that is not final. अभी दो महीने का कोर्स है, दो महीने में कंप्लीट होगा, दो महीने में बहुत चीज़ें आएंगी, अपडेटेड कंटेंट के साथ मिलेगी। उसके बाद एक डेढ़ महीना जो बचेगा आराम से तैयारी करिए, टाइमली कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, आप आराम से बिंदास तैयारी करिए, टेंशन नहीं लेने का किसी भी चीज़ का। चलिए, अगर आप आईओएस पे यूज कर रहे हैं, आईफोन पे यूज कर रहे हैं, उसका प्रोसेस है माई इंस्टीट्यूट ऐप पहले डाउनलोड करना है, वो ओ आर जी कोड मांगेगा तो O R G code R B Z Q T डाल देना और PHARMAPATHFINDER एप्लीकेशन खुल जाएगा। कहाँ? आईओएस पे। लेकिन एंड्रॉयड पे डायरेक्ट गूगल प्ले स्टोर पे PHARMAPATHFINDER डालेंगे और ये खुल जाएगा। ये एंड्रॉयड पे है, डायरेक्ट है एप्लीकेशन के लिए। बाकी मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगा, आप एप्लीकेशन पे, आ, वेब लॉगिन भी ले सकते हैं मेरे से, ठीक है। ये सारी चीज़ें। चलिए, मेन मुद्दा हमारा <coughs> डिस्कशन का है क्या कि क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या क्या चीज़ें नहीं है। थोड़ा इसके बारे में ध्यान से देख लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें हैं, समझना जरूरी है। उड़ीसा पब्लिक सर्विस कमीशन, देखिए एडवर्टाइज OPSC, ये जितने भी पब्लिक सर्विस कमीशन होते हैं ना, अच्छे पोस्ट के लिए, गजेटेड पोस्ट के लिए यही होते हैं। क्या लिखा हुआ है? Recruitment to the post of drug inspector group B. ए की यूपीएससी वगैरह करा रहा है, बी की एसएससी और ये यूपीपीएससी वगैरह कराते हैं, या फिर उड़ीसा पब्लिक सर्विस कमीशन कराते हैं। Health and family welfare department में लास्ट डेट चौदह अक्टूबर है, fourteen October. Please remember the date, last date. Number of vacancies forty seven, सैंतालीस पोस्ट है, बिल्कुल सूखा पड़ा हुआ है एकदम, टूट पड़ी है इस पे। यही मौका है, अगर इसको मिस कर दिया ना तो खत्म है मामला, आप जान लीजिए। This is going to be a golden opportunity. और उसके साथ हमारा कोर्स अगर आप कॉम्बो पैक है, समझ लिए डेडली कॉम्बिनेशन है ये। चलिए, तो आप देख लीजिएगा ये सारी चीज़ें। अब आते हैं मेन यहाँ पर एलिजिबिलिटी। बहुत से बच्चे citizen of India, Pakistan Bangladesh वाले नहीं भर सकते, पहले क्लियर बता दूं। जनरली जो आयोग होते हैं, पब्लिक सर्विस कमीशन होते हैं, उनकी इक्कीस साल से एज स्टार्ट हो जाती है, चाहे आईएएस के हो चाहे पीसीएस के हो। यूपीएससी जो कराता है वो आईएएस का, उसका भी इक्कीस से बत्तीस साल होती है। यहाँ पर इक्कीस साल से अपर एज थर्टी, थर्टी एट ईयर्स एक जनवरी दो हज़ार बाईस, ठीक है, यहाँ से काउंटिंग होगी एक जनवरी दो हज़ार बाईस से आपकी अड़तीस साल से ऊपर नहीं होना चाहिए, यानी कि दो हज़ार एक के बाद का नहीं होना चाहिए, उन्नीस सौ चौरासी से पहले का नहीं होना चाहिए। ये अपर एज रिलैक्सेशन पाँच साल तक आपको मिलती है अगर आप एस सी एस टी ये सब हैं। याद रहे, क्योंकि ये उड़ीसा वैकेंसी, इसमें इतनी जो क्वालिफिकेशन मांगी गई सब उड़िया लैंग्वेज और ये सब चीज़ें, यानी उड़ीसा के लोग ही भर सकते हैं, दूसरे लोग ज़बरदस्ती परेशान ना हो, ठीक है। और टेन ईयर का एक्स सर्विसमैन और ये सब पीडब्ल्यूडीज परमानेंट डिसेबिलिटी, इनको टेन ईयर्स का मिल जा रहा है, ठीक है। कभी कभी ये कैटेगरी भी है और डिसेबिलिटीज भी है तो फिफ्टीन ईयर्स का मिल जाता है। डेट ऑफ बर्थ में कोई छेड़ाछाड़ी कोई चेंज नहीं कर सकते, जो आप सर्टिफिकेट हाई स्कूल का देंगे वही है। अब आते हैं इसेंशियल Essential Qualification भी, यहीं पर बच्चे कंफ्यूज होते हैं।
बच्चों को समझ में नहीं आता कि क्या मतलब। Candidate must possess a degree in pharmacy, B pharma, D pharma के बच्चे नहीं दे सकते। याद रहे डी फार्मा और फार डी, फार्म डी अलग है, तो डिप्लोमा डी फार्मा वाले बच्चे नहीं दे सकते DI का पेपर, बी फार्मा दे सकते हैं, ठीक है। या फिर डिग्री इन फार्मास्यूटिकल साइंसेज और डॉक्टर ऑफ फार्मेसी। बहुत से बच्चों का फोन आया कि सर फार्म डी वाले दे सकते हैं, बिल्कुल दे सकते हैं भाई साहब, फार्म डी, फार्म डी। तो pharm D are totally eligible this for this vacancy, D pharma नहीं, pharm D. Doctor of medicine MBBS, specialisation in clinical pharmacology, अगर कोई क्लिनिकल फार्माकोलॉजी में स्पेशलाइज्ड है या माइक्रोबायोलॉजी में है, recognised university by the law, ये सब यानी आपका कंपटीशन डॉक्टरों से भी होने वाला, आप समझ लीजिए बस। <coughs> और मैं आपको बता दूं जो उड़ान बैच है ना, उड़ान बैच में 6 से 7 लोग डॉक्टर लोग जुड़े हुए हैं, and I really respect, uh, this people, क्योंकि ये लोग क्वालिफाइड के साथ साथ, uh, बहुत ही हम्बल, इनसे बात किया ना मैंने, बहुत ही humble down to the earth थे ये लोग, बहुत अच्छे से बात कर रहे थे, कोई एटीट्यूड नहीं कि नहीं ये वो फलान ढमका नहीं, उन्हें पता है और बहुत ही सीरियस कैंडिडेट हैं, ठीक है। तो I am sure कि इनमें से बहुत लोगों का सिलेक्शन होने वाला है। एडिशनल वेटेज, कुछ बच्चे कह रहे थे सर हमारे पास Experience नहीं है शेड्यूल सी का, तो क्या हम नहीं एलिजिबल है? बिल्कुल भाई साहब एलिजिबल है, खाली बी फार्मा करना आपको। जिन लोगों के पास यहां पर देखा candidate possess higher qualification M pharma PhD, 4 number extra दिया जाएगा। तो अगर आप खाली बी फार्मा है तो आपको मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी, क्योंकि एम फार्मा पीएचडी वालों को 4 नंबर एक्स्ट्रा मिल रहा है, भाई सही पका पकाए मिल रहा है। Limited to 1 higher qualification, अगर आप एम फार्मा के बाद पीएचडी भी हैं तो खाली एक क्वालिफिकेशन पे 4 नंबर मिलेगा, चाहे एम फार्मा पे ले लो चाहे पीएचडी पे, ठीक है, 4 नंबर ही मैक्सिमम मिलेगा। अब देखो क्या लिखा हुआ, for this higher qualification means, अब हायर क्वालिफिकेशन जिस पे एडवांटेज ये 4 नंबर मिल रहा है, कौन सी क्वालिफिकेशन की बात कर रहे हैं? Post graduate degree in pharmacy या pharmaceutical M pharma, post graduate degree in medicine MD, MBBS के बाद MD with specialisation in clinical pharmacology और माइक्रोबायोलॉजी, या पीएचडी इन फार्म डी। सोचो ये लोग हैं, इनको 4 नंबर का एक्स्ट्रा एडवांटेज मिलेगा। तो pharm D is eligible, B pharma with experience is also eligible, और सिलेक्शन के पूरे चांसेज हैं। बस ये है कि इनको 4 नंबर का एडवांटेज मिल रहा है, यही फर्क है। चलिए, weightage of 2 extra marks shall be given to candidate for each completed year of experience in manufacturing quality. बहुत से लोग होंगे जिनका मैन्युफैक्चरिंग में, क्वालिटी कंट्रोल में, क्वालिटी एश्योरेंस में, होम्योपैथी या कॉस्मेटिक या मेडिकल डिवाइसेज या गवर्नमेंट की कोई फैक्ट्री जहां पर मैन्युफैक्चरिंग है, मैन्युफैक्चरिंग में आपका Experience है, टेस्टिंग में Experience है, उनको एडवांटेज दिया जाएगा हर ईयर पे। मान लीजिए आपको 10 साल है तो मैक्सिमम 6 नंबर का एडवांटेज दिया जाएगा, यानी कि 3 साल का Experience आपका काउंट किया जाएगा। अगर 1 साल का है तो केवल 2 नंबर आपका एडवांटेज दिया जाएगा, यानी कि मास्टर्स हैं साथ साथ Experience है तो ये डबल आपको नंबर फायदा मिलने वाला है, ये चीज़ है, ठीक है। चलिए देख लीजिए कहाँ पर गवर्नमेंट ड्रग टेस्टिंग लेबोरेटरी, ये यहाँ यहाँ का Experience आपका होना चाहिए, देखा आपने, ठीक है। चलिए मैक्सिमम थ्री इयर्स यानी कि सिक्स मार्क मैक्सिमम दिया जाएगा Experience आपको, छह मार्क से ज़्यादा नहीं जाएगा, भले से आप पंद्रह साल बीस साल जितना भी आपने काम किया हो। कोई भी इंफॉर्मेशन अगर आलतू फालतू पाई गई बाद में आपका candidature it will be cancelled. Totally they are clarifying. Other eligibility criteria, जो अदर स्टेट के जो परेशान हो रहे हैं कि सर भर दें भर दें भर दें, जो कुलकुलाहट मच रही है <laughs> नहीं भर सकते भाई साहब। देखो, a candidate must able to read write and speak Odia. आप उड़िया बोल लेंगे? <coughs> मान लो छत्तीसगढ़ वाले अगर वो माइग्रेट करके वहां चले गए, घर और बस गया बंगाल उंगाल के, वो लोग तो बोल लेंगे, ठीक है। यूपी बिहार वाले कहाँ जाएंगे? <coughs> तो इसलिए परेशान मत होइए भाई साहब, उनके लिए वैकेंसी है तो उनको ठीक है यार, बहुत दिनों बाद आइए, अब समझिए। है pass middle examination with Odia as language high school, ठीक है, middle eighth tenth matriculation tenth या equivalent examination Odia as medium, ये सब कहाँ से आप लाओगे? यानी कि ये साफ है कि उड़ीसा के लोग ही दे सकते हैं इसको, ये सारी चीज़ें, ठीक है। यहाँ लिखा हुआ है pass in Odia as language in the final examination of class seventh from a school, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ उड़ीसा, ये सब। कोई भी गवर्नमेंट सर्वेंट चाहे टेम्पोररी हो चाहे परमानेंट हो, अगर DI के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको अपने डिपार्टमेंट से एनओसी, नो ऑब्जेक्शन, आपके डिपार्टमेंट को कोई दिक्कत नहीं है कि आप DI का फॉर्म भर रहे हैं, एग्जाम दे रहे हैं, उनको कोई आपत्ति नहीं है, ये सब कुछ। और फॉर्म भरने से पहले एक बार अपना देख लीजिए कि आप फिट बैठते हैं, ठीक है, वो सब सारी चीज़ें। ये सब देखो, जब भी इसकी अपॉइंटमेंट होगी तो आपको प्रोबेशन पे आपके काम को आंका जाएगा कि क्या आप सही हैं, तो दो साल आपको प्रोबेशन पे रखा जाएगा। प्रोबेशन का मतलब टेम्पोररी नहीं होता है, <coughs> तो गवर्नमेंट में भी प्रोबेशन पे रखा जा रहा है ये सारी चीज़ें, ठीक है, जिस दिन आपकी पोस्टिंग होगी ये सारी चीज़ें। पहले देखो क्या होता था, हंड्रेड क्वेश्चन आते थे, फिफ्टी क्वेश्चन जीके का आता था। ये पहला पैटर्न दो हज़ार बारह तेरह में, अभी चेंज हो चुका है। चेंज क्या हो चुका है, दो सौ मार्क का फार्मेसी आने वाला, बीस मार्क, ये जीके उके सब गायब। तो जो लोग जीके और रीजनिंग से घबराए हुए थे, आपके लिए खुशखबरी है भाई साहब, ठीक है। खुशखबरी ये है कि दो सौ मार्क का आपको जो है पूरा फार्मेसी मिल रहा है, बीस मार्क का <clears throat> इंटरव्यू है। कुछ बच्चे कह रहे थे अरे सर बड़े बड़े लोग सीट खरीद लेंगे, ऐसा कुछ नहीं है भाई साहब, आयोग है वो, ठीक है। इक्के दुक्के कहीं कुछ हो गया हो गया, but probability is nothing, zero है, चांसेस बहुत कम है, क्योंकि यार ये आयोग है, ये बड़ी बड़ी पोस्ट के लिए है यार ये सब चीजें, समझो। Written examination shall be in the standard of bachelor of pharmacy. किस लेवल का पूछा जाएगा, बी फार्मा या फार्मास्यूटिकल साइंसेज या फार्म डी के लेवल का, और फार्म डी और बी फार्मा के पीछे सिलेबस वही है। अब देखो क्या क्या पूछा जाता है इस दो सौ नंबर में, क्या क्या पूछा जाएगा। फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री का मतलब आईपीसी, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री का मतलब एनालिसिस, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में कुछ ऑर्गेनिक का पोर्शन भी आ जाता है। Pharmacology, pharmaceutics, pharmacognosy, pharmaceutical analysis, pharmaceutical biochemistry, HAP, हॉस्पिटल फार्मेसी, ये सब देखो, फोरेंसिक फार्मेसी, वही जूरिस्प्रूडेंस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब जब पिछले साल मैंने जो वीडियो बनाई है ना कि कैसे एनालिसिस करोगे, जब एनालिसिस करोगे इन सब में पढ़ना तो सब है, लेकिन इन सब में प्रायोरिटी किसको देना है, क्योंकि समय कम है, चूंकि समय कम है you need to prioritise the subject कि किसको ज़्यादा समय देना है, ठीक है। ये सब अप्रूव्ड बाय पीसीआई। तो जो पीसीआई का फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री का सिलेबस है, जो पीसीआई का कोलोजी का सिलेबस है, पीसीआई का फार्मास्यूटिक्स का सिलेबस है, वही है, ठीक है। यहाँ लिखा हुआ है देखो सब कुछ, ठीक है। यहाँ देखो लिखा number of such candidate to be called for personality test belonging to each category shall not exceed twice. Her category में जितने सीटें हैं उसका डबल जो है इंटरव्यू के लिए बुलाएंगे, ये, ये सारी बातें हैं, ठीक है। जोन्स ऑफ एग्जामिनेशन, पांच जोनल सेंटर बनेंगे जिनका कोई चेंज वेंज नहीं हो सकेगा एक बार आपने फॉर्म भरते वक्त, इसलिए समझदारी से ध्यान से भरिएगा। देख लीजिए, बालासोर, बहरामपुर, भुवनेश्वर, कटक एंड संबलपुर, ये बहुत ही फेमस सिटीज है उड़ीसा के। मतलब भुवनेश्वर गया हुआ हूँ और बहरामपुर, बहरामपुर एक मुझे बड़ा एजुकेटेड सा इलाका लगा, मतलब काफ़ी बच्चे वहाँ के जो है वो पढ़ाई में भी आगे हैं, सारी चीज़ें हैं, काफ़ी जानकारी है उनके पास। इलाका जैसा भी हो but these people are very active, बहुत ही ज़्यादा बहरामपुर के जो है एक्टिव है ये बच्चे, ये सब चीज़ें। देखो बाई बर्थ आपको मिलेगा रिजर्वेशन कंसेशन, बाहर से जाके माइग्रेट हुए तो कुछ नहीं होने वाला, उड़ीसा में जो पैदा हुए हैं उन्हीं को फायदा मिलेगा, एकदम क्लियर कट लिखा हुआ है, ठीक है। Caste certificate mentioned in the application will be treated as final and same will not be change in any circumstance. तो कास्ट सर्टिफिकेट वगैरह जो भी दे रहे हैं वो सही फॉर्मेट में होना चाहिए, वैलिड होना चाहिए, बाद में रोना ना पड़े कि नहीं सर आपने कैटेगरी सर्टिफिकेट लगाया और सही नहीं होगा तो आपको जनरल में काउंट कर लीजिएगा, और जान लीजिए आपकी सीट फिर कहाँ जाएगी कहाँ नहीं जाएंगे कुछ पता होता नहीं है। मोबाइल वॉच वॉच कुछ नहीं दिया जाएगा, ये सब चीज़ें, ठीक है। जो भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह सारी चीज़ें आप ऑनलाइन फॉर्म में भरेंगे वो सब सारी चीज़ें जो है देखो लिखा है written examination should in readiness to submit the hard copy of online application form, यानी कि हार्ड एप्लीकेशन फॉर्म का हार्ड कॉपी और उसके डॉक्यूमेंट आप निकाल के रखो, अब कभी भी आपसे मांगा जा सकता है सेल्फ अटेस्टेड फॉर्म में, जैसे ही रिटन एग्जामिनेशन क्वालिफाई होगा, पहले नहीं मांगा जाएगा, <coughs> ठीक है। ओरिजिनल सर्टिफिकेट अगर देने में आप फेल होते हो, डिग्री वगैरह दिखाने में फेल होते हो सर्टिफिकेट वगैरह में, फिर गड़बड़ है मामला, ठीक है। अपना जो Experience Experience दिखाइएगा सही रहे, फर्जी उर्जी ना रहे। कास्ट सर्टिफिकेट बाई बर्थ दिया जा रहा है। वर्क Experience कॉम्पिटेंट अथॉरिटी से फर्जी मत बनवाइएगा, फंस जाएंगे नहीं तो बड़ी दिक्कत होगी फिर। उड़िया टेस्ट सर्टिफिकेट भी आपको देना पड़ जाएगा, ठीक है। ये सारी एक्स सर्विसमैन जो लोग छोड़ चुके हैं वो डिस्चार्ज सर्टिफिकेट भी चाहिए, हमने नौकरी छोड़ दी है। परमानेंट डिसेबिलिटी अगर इनकेस अगर फोर्टी परसेंट से ज़्यादा आपकी डिसेबिलिटी है, you need to submit a certificate, ठीक है। स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट, स्पोर्ट्स वालों को तो एडवांटेज मिलता ही भाई, हर जगह मिलता है, ठीक है। ये सब क्या लिखा हुआ? Caste certificate issued by the competent within the last 3 years by the closing date of submission on on application. ये बात ध्यान रखिएगा, वरना इसके बाद का आपको होगा ना, तो आप देख लीजिएगा यार 3 साल यहां पर लिखा है कि within the last 3 years by the closing date for submission of online application form, closing date तक का, ठीक है। ये सारी चीजें आप ध्यान दीजिएगा। OBC certificate will not be accepted in lieu of SEBC certificate and candidate submitting OBC certificate, देख लीजिएगा सर्टिफिकेट वगैरह सारी चीजें सही होनी चाहिए, ठीक है। चलिए, ये सब grounds of rejection of application ये सब है, आप पढ़ लीजिएगा अच्छे से एडवर्टाइजमेंट, बहुत अच्छे से पढ़ना, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि मुझे पैटर्न और ये सारी चीज़ें आपको बतानी थी, ठीक है। ये सब ध्यान से एडवर्टाइजमेंट बहुत अच्छे से। अब आते हैं मेन मुद्दे पे। मेन मुद्दा क्या था हमारा कि हमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्लियर हो गई, Educational Qualification क्लियर है, बिल्कुल क्लियर है गुरुजी। Experience वाले नहीं हैं तो भी सिलेक्शन होगा, हो हैं तो भी सिलेक्शन होगा। Experience वालों को भाई वो उन्होंने इतने साल जब, अ, मेहनत की हुई तो एडवांटेज तो मिलना चाहिए ना। एग्जाम स्कीम और पैटर्न ये सब के बारे में I have already discussed. I hope this video is going to be a, very, you can say this video is going to be very helpful. आप में से जो भी तैयारी कर रहे हैं तो थोड़ा सा क्लैरिटी ऑफ थॉट्स आ गई होगी। बहुत सारे बच्चे पूछते रहते हैं यहाँ पर वहाँ पर ऐसे ऐसे, तो बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो मुझे लगा कि इस पे जो है थोड़ी क्लैरिटी होनी चाहिए। बाकी जो भी ODISA DI से रिलेटेड हमने वीडियोस डाली है, चाहे वो स्ट्रैटेजीज वीडियोज हों, चाहे हमारे कोर्सेज के डाले हों, चाहे प्रीवियस ईयर पेपर कैसे डाउनलोड करने हैं उस पर भी वीडियो मैंने डाली हुई है, उन वीडियोज़ को देखिए। जब समय देंगे तो कुछ ना कुछ डेफिनेटली सीखेंगे। चलिए, so thank you so much, आपने इतना समय दिया अपना, आ, बेशकीमती समय आपका है, तो मैं भी नहीं चाहूँगा कि आपका समय ज़ाया हो, वेस्ट हो आपका। तो इसी चीज़ पे हम लोग जो है इस, अ, सेशन को एंड करते हैं। Thank you so much once again for joining this. Have a good day.